Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे सिंदूर। सिंदूर जो हमेशा हमारे पूजा के सामग्रियों में जाना जाता है और महिलाएं इसको तिलक या अपने मांग में लगाने के लिए इस्तेमाल करती हैं। लेकिन मार्केट में जो सिंदूर मिलता है उससे कई तरह की हमें स्किन की प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि वो मिलावट वाला होता है। तो आज हम घर पर ही बिना मिलावट के एक बहुत ही अच्छा, बहुत ही बढ़िया सिंदूर बनाने की विधि आपके साथ शेयर करेंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको ये विधि, ये वीडियो हमारी पसंद आएगी। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी जैसे दिखने वाले बटन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और आसानी से मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों को इसका लाभ मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सिंदूर बनाने के लिए सबसे मेन जो हमारा इंग्रेडिएंट है वो है हल्दी। हल्दी यहाँ पर हमने बिल्कुल प्योर लेनी है। अगर आपके पास पीसी हुई प्योर हल्दी है तो ठीक है, नहीं तो आप साबुत हल्दी को अपने आप लेकर के पीस सकते हैं। और साबुत हल्दी से भी हम बनाएंगे तो उसमें लंबा प्रोसेस हो जाता है, उसको बनने में हमें एक हफ्ता भर लग जाता है सिंदूर को बनाने में। तो यहाँ पर हमने पीसी हुई हल्दी का इस्तेमाल किया है। तो पीसी हुई हल्दी हमने एक कटोरी ले ली है और ये चूने का पाउच है जो आम चूना होता है जो पनवारी की दुकान पर मिल जाता है और जो पान में लगाया जाता है, उसी चूने का यहाँ पर हमने इस्तेमाल करना है। और उस चूने को हमने थोड़े से पानी के अंदर मिला लिया है। यहाँ पर आप पानी की जगह पर गुलाब जल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उससे एक बड़ी अच्छी खुशबू इसके अंदर आ जाती है। और अगर आपके पास गुलाब जल नहीं है तो आप नॉर्मल पानी में इसको मिला करके थोड़ा-थोड़ा हल्दी के अंदर डालेंगे और इसको इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। और इसको हमने बड़े अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसके अंदर गांठें ना पड़े। और अब हमने इसमें लिया है तीन चार नींबू का चार नींबू का रस हमने इसके लिए निकाल लिया था, जिसको हमने छान लिया था। तो नींबू का रस किसी किसी नींबू में ज़्यादा होता है तो किसी में कम निकल आता है। तो इसके लिए हमने नींबू के रस को एक कटोरी के हिसाब से नाप लेना है कि इसके अंदर हमारी आधी कटोरी भर जो है नींबू के रस की हो जाए। तो नींबू का रस और जो चूने का हमने पानी मिलाया है, बनाया है, उन सभी को बारी बारी से थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर मिला लेंगे हल्दी के अंदर और मिलाते जाएंगे। धीरे धीरे जैसे जैसे हम इसको मिलाते जाएंगे इसका कलर जो है हल्दी का चेंज होता जाएगा। और ये देखिए बाद में जो बचा हुआ चूने का जितना भी पानी है उसको हमने सारे को ही मिला दिया है। लेकिन हमने इस बात का ध्यान रखना है कि पूरे पानी को एक साथ नहीं मिलाना है, थोड़ा थोड़ा करके ही हमने चम्मच डाल डाल के ही इस पानी को इस हल्दी के अंदर मिक्स करना है। और ये देखिए जैसे जैसे हम इसको मिला रहे हैं इसका कलर जो है हमारा चेंज होता जा रहा है। तो ये देखिए हमारा सिंदूर जैसा लाल कलर बन कर के तैयार हो गया है। और ये हमारे हाथ पर हल्दी के रंग जैसा ही लगता है, ना कि जैसे मार्केट में मिलने वाले जो सिंदूर होते हैं उसको हाथ पर अगर हम लगाते हैं तो वो रेड कलर में आ जाता है। लेकिन जो ये हम बना रहे हैं ये ओरिजिनल सिंदूर है, तो इसलिए इसका कलर पीला आता है क्योंकि ये हल्दी से बन रहा है। तो अब ये हमारा सिंदूर जो है वो थोड़ा गीला गीला हो गया है क्योंकि इसके अंदर हमने सारा रस नींबू का और पानी मिला दिया है। तो अब हम इसको सूखने के लिए रखेंगे। सूखने के लिए हम इसको धूप में नहीं रखेंगे और ना ही हम इसको पंखे के नीचे रखेंगे। इसको हम नॉर्मल टेम्परेचर पर ही रखेंगे। धूप में इसलिए नहीं रखेंगे क्योंकि इसका कलर चेंज हो सकता है, उड़ सकता है। और पंखे के नीचे हम इसलिए नहीं रखेंगे क्योंकि ये पंखे की हवा के साथ उड़ करके फैल सकता है। तो अब हम इसको छलनी के अंदर से छान लेंगे क्योंकि ये हमारा सिंदूर सूख गया है। अब हम अगले प्रोसेस पर चलते हैं। छानने के बाद हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे ताकि अच्छे से मिक्स कर सकें। और अब इसके अंदर हमने कपूर डाला है और थोड़ा सा जावड़े। जावड़े पूजा की सामग्री की दुकान पर आसानी से मिल जाता है। इन सभी चीज़ों के साथ हम इसके अंदर थोड़ा सा नारियल का तेल, तिल का तेल या फिर देसी घी को मिला लेंगे। तो इसको हम कपूर और जवाड़े मिला करके बड़े अच्छे से सारे सिंदूर को मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको किसी भी कांच के बर्तन में स्टोर करके रख लेंगे। जब हम इसको किसी कांच के बर्तन में डालेंगे तो इसके बीच बीच में इस तरह से भीमसैनी कपूर या जो भी आपके पास अच्छी क्वालिटी का कपूर हो उसको बीच बीच में इस तरह से डाल करके फिर उसके ऊपर एक लेयर सिंदूर की जमा देंगे और फिर से एक लेयर कपूर की मिला देंगे। इस तरह से हम इसको बर्तन में, कांच के बर्तन में, कांच की बोतल में भर करके रख लें। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इसके साथ में दिखने वाले घंटी जैसे बटन को अवश्य दबा लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले और आसानी से मिल सके। मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।